राधे राधे मित्रों, आज हम आपके लिए हनुमान जी के जीवन से जुड़ी हुई एक बहुत ही रोचक सी कथा लेकर आए हैं कि जब बाली और हनुमान जी के बीच युद्ध होना तय हुआ तो हनुमान जी के समक्ष आते ही बाली वहां से भाग खड़ा हुआ। इसके पीछे क्या वजह थी? जबकि बाली को तो ब्रह्मा जी का वरदान प्राप्त था कि जो कोई भी बाली के समक्ष आएगा उसकी आदि शक्तियां बाली में समा जाएंगी। तो फिर इसके पीछे क्या रहस्य हो सकता है, चलिए देखते हैं। एक बार बाली अपने शक्ति के नशे में एक जंगल को उखाड़ कर फेंक रहा था, पेड़ पौधों को यहाँ से वहां तहस नहस कर रहा था, साथ ही साथ चुनौती दे रहा था कि किसी में भी अगर शक्ति हो तो वो उससे आकर युद्ध करे। उसी जंगल में संयोगवश हनुमान जी राम नाम का जप कर रहे थे और उनकी तपस्या में बाली की इस हरकत के कारण विघ्न पड़ रहा था। तब वे बाली के पास गए और उन्होंने उसे समझाने का प्रयास किया कि शक्ति को यूं व्यर्थ करना उचित नहीं है, अपनी शक्ति का प्रयोग राम नाम के जप में करो जिससे तुम्हारा ये लोक और परलोक दोनों सुधर जाएगा। हनुमान जी के मुख से राम जी का नाम सुनकर के बाली भड़क उठा और उसने कहा कि ये कौन राम है जिसकी तुम बात कर रहे हो, मैं किसी राम को नहीं जानता, तुम मुझे जो शिक्षा दे रहे हो वो है कौन? बाली के इस प्रश्न को सुनकर के हनुमान जी ने कहा, प्रभु श्री राम तीनों लोकों के स्वामी हैं और उनकी महिमा अपरंपार है। वो ऐसा सागर है जिसकी एक बूंद भी जिसे मिल जाए तो उसका भवसागर पार हो जाता है। ये सुनकर के बाली बोला कि अगर तुम्हारे राम इतने महान हैं तो उन्हें बुलाओ, मैं देखना चाहता हूं कि उनकी भुजाओं में कितना बल है। बाली के मुख से भगवान राम के विरुद्ध ऐसे कटुवचन सुनकर के हनुमान जी को बहुत क्रोध आया और हनुमान जी ने क्रोध में आकर कहा कि तुम भगवान राम को क्या हराओगे, पहले उनके इस तुच्छ सेवक को युद्ध में हराकर दिखाओ। तब बाली ने कहा, ठीक है, कल आपके और मेरे बीच युद्ध तय है। हनुमान जी ने भी बाली की बात मान ली। बाली ने नगर में जाकर घोषणा करवा दी और उसके पश्चात अगले दिन समय पर हनुमान जी बाली से युद्ध करने के लिए अपने घर से निकले। जैसे ही वे निकले वैसे ही उनके सामने ब्रह्मा जी प्रकट हुए। हनुमान जी ने ब्रह्मा जी को प्रणाम किया और उनसे आने का कारण पूछा। तब ब्रह्मा जी ने उनसे विनती की कि आप मेरे पुत्र को उसकी उद्दंडता के लिए क्षमा कर दीजिए और युद्ध में मत जाइए। ये सुनकर हनुमान जी ने कहा, हे प्रभु, बाली ने अगर मेरे बारे में कुछ कहा होता तो मैं उसे क्षमा कर देता, परंतु उसने मेरे आराध्य श्री राम के बारे में कहा है जिसे मैं सहन नहीं कर सकता।
कुछ सोच करके तब ब्रह्मा जी ने कहा, ठीक है हनुमान जी, आप जाइए, लेकिन अपने साथ अपनी समस्त शक्तियों को लेकर मत जाइए। केवल दसवां भाग का बल लेकर जाइए और बाकी के बल को योग द्वारा अपने आराध्य के चरणों में रख दीजिए। युद्ध से आने के उपरांत उन्हें आप फिर से ग्रहण कर लीजिएगा। हनुमान जी ने ब्रह्मा जी की बात का मान रखते हुए वैसे ही किया और बाली से युद्ध करने के लिए वे घर से निकले। उधर बाली उनकी प्रतीक्षा कर रहा था और जैसे ही हनुमान जी वहां पहुंचे, बाली ने हनुमान जी को ललकारा। हनुमान जी ने जैसे ही अखाड़े में पैर रखा, वैसे ही उनकी आदि शक्ति बाली में चली गई। बाली में जैसे ही हनुमान जी की आदि शक्ति समाई, बाली के शरीर में बदलाव आने लगा। उसका शरीर फूलने लगा और शरीर फट करके खून भी निकलने लगा। बाली को कुछ भी समझ में नहीं आया। तभी वहां पर ब्रह्मा जी प्रकट हुए और उन्होंने बाली को कहा, पुत्र जितना जल्दी हो सके यहाँ से दूर चले जाओ। बाली को कुछ भी समझ नहीं आया, पर ब्रह्मा जी की बात सुनकर के वह वहां से सरपट दौड़ लगा दिया। काफी दूर तक जाने के बाद वो थक कर गिर पड़ा और जब उसे होश आया तो उसने सामने ब्रह्मा जी को देखा। तब उन्होंने उनसे पूछा कि ये सब क्या है? हनुमान जी से युद्ध करने से पहले मेरा शरीर फटने की हद तक फूलना, फिर वहां आपका आना और मुझे वहां से दूर जाने के लिए कहना, मुझे कुछ समझ नहीं आया। ब्रह्मा जी बोले, पुत्र, जब आपके सामने हनुमान जी आए थे तो उनका आधा बल तुम में समा गया था, तब तुम्हें कैसा लगा? बाली ने बोला, मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे शरीर में शक्ति की सागर लहरें ले रही हूँ, जैसे मेरे तेज के सामने संसार में कोई भी चीज ना हो, लेकिन ऐसा भी लग रहा था कि मेरा शरीर अभी फट जाएगा। ब्रह्मा जी बोले, हे बाली, मैंने हनुमान जी को उनके बल का केवल दसवां भाग लेकर के तुमसे युद्ध करने के लिए कहा था, लेकिन तुम तो उनके दसवें भाग के आधे बल को भी नहीं संभाल सके। सोचो, अगर हनुमान जी अपने समस्त बल के साथ तुमसे युद्ध करने आते तो तुम्हारा क्या होता? ये सुनकर बाली पसीना पसीना हो गया और कुछ देर तक सोचने के बाद बोला, प्रभु, यदि हनुमान जी के पास इतनी शक्तियां हैं तो वे उसका उपयोग कहाँ करेंगे? तब ब्रह्मा जी ने कहा, हनुमान जी अपने पूरे बल का प्रयोग कभी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये सृष्टि उनके बल को सह नहीं सकती। ये सुनकर के बाली ने वहीं हनुमान जी को दंडवत प्रणाम किया और बोला, धन्य है वे हनुमान जिनके पास अथाह बल होते हुए भी वे शांत और राम भजन गाते रहते हैं, और एक मैं हूँ जो उनके बाल के बराबर भी नहीं हूँ, फिर भी उन्हें ललकार रहा हूँ। वे मुझे क्षमा करें। तो इस प्रकार से भगवान श्री हनुमान के बल के दसवें भाग के आधे भाग को भी ना संभाल पाने के कारण बाली को युद्ध छोड़ करके भागना पड़ा। ये थी वो कथा। नमो नारायण।